लुट इस प्रफटर हिंदे के चप्टर आठ के जो कुछ जुरुरी कोशन सरे आपको बताने वाला हूं जो आक्विजाम के लिए बहुत जुरुरी है अगर आप इन सब को आच्छे से तैरिक कर लेते हैं आपको पास वने चांस ही नहीं बज़के परसेंटेज भी अच्छे करने के चांस बन जाते हैं तो इसके जुरुरी है कि आप इन सब को जो अच्छे से करिये बारबर करिये जब्दा को समझ नहीं आते जैसे नहीं होगे पर्सेंट लिखना करो तो यहां पर देखं़ जाए मैं आपको सब्सक्राइब को बताना चालता हूं कविता के बारे मे कि यहां पर है क्या तो यहां पर देखा जा कविता है चंदर को पढ़ लेते हैं और फिर इसके बारे में उसके बारे में आपको बात बताऊंगा तो इसका मतलब क्या है तो जान लेते हैं से से पहले आपर मैं आपको जो कविता है कविता को पढ़ बतायता हूं देख आया चंदर गहना देखता हूं दिर्शे में मेड पर बेठा इस खेत पर बेठा अकेला एक बीते के बराबर यह हरा ठिकने चना बादे मुरठा शिश पर छोटे गुलावी फूल का सच कर खड़ है पास ही मिलकर होगी है बीच में अलसी हटे ली दे की पत्री कमर है लशीली नील फूल फूले को सिरे पर चड़ा कर कह रही है जो चुएगा दूंवी हिर्देदान उसको और सबसू की ना पूछो होगे सबसी स्यानी हाथ पिले कर लिए है प्या बढ़ नबे पधारी तो ना देखता है और को कच्छ ना है आपको उसका लिखना पर्स सagenacie है अभेड इखनी कि क्या लिखनी है अगरवाल और कमरा बंता चंदरगनया से लोट आया कवी लोटते हुए सुन्दर खेतों को देखकर मोहित और वहीं मेड़ पर अर्थात खेत की हद बंदी पर बैठ गया और खेत के आसपास दिर्शियों को देखने लगा से से पहले कवी का दियान खेत में उगे वे चनी की और गया चनी के पोधे का आकार बहुत छोटा था उस पर गुलावी रंगे फूल आये वे थे कभी को ऐसा लगा मानो ये छोटे से बालिष्ट भर के पोधे से पोधे ने अपने सिर्प पर गुलावे रंके पगड़ी बांदी है और सजा सवरा दूहले की तरह खड़ा है चना और अलसी दोनों एक ही खेत में आसपास में खड़े हैं अलसी का पोधा दुबला पतला है लचिला है यही वज़ा है कि वे हवा में हिलता डूलता रहता है यहां कभी अलसे के तीन विशेस्ता देता है वे हटेली है उसकी देह पतली है और उसकी लग्शक्ति कमा है वे पत्य होने का रहा है हेलते डूलते रहती है लेकिन तनकर सिधे खड़े रहती है इसलिए वे कभी ने हटेली कहा है उसके सिर पर बड़े गोल अकार वाला डूंडिया होती है वे फूलती है जिन से बीज बनता है अलसे का फूल निले रंका होता है उसे देखकर कभी को लगता है कि वैं दूबली पते लड़की है यह मचल रही है कि जैसे कहा रही है कि जो मुझे छोएगा मैं उसे अपना दिल दे दूँगी सरसो के बारे में कभी बताता है कि उसके बारे में तो कुछ पुछो ही नहीं वे तो ऐसी है कि उस जैसा कोई दूसरा हुई ही नहीं सकता। वे अब स्याने हो गई है, यानि वे समजार हो गई है, उस पर योबन आ गया है, वे भूत चलाक हो गई है। कविस हर्सों को से आने के का बता चाहता है वैं अब विवा के लाइक हो गई है यह वज़ा है कि उसके हाथ पीले कर दी है तो यह हमें अपना जो देखा है यह साल से में इसकी कहा करनी है तो उसलिए अगला हम कवितांश पढ़ते हैं यहनी किसी कविता फुरस आगे बढ़ा में नगर से प्रेम की प्रेम भूमें अधिक है और प्यारों के तले है पोखर उठ रही है उसमें लहरिया नील तल में तो उगी है घास भुरी ले रही है वेवी लहरिया एक चांदी का बड़ा सा गोल खंबा आंकों को चमकाता है है कई पत्थर किनारे पीले चुचा पान प्यास जाने कब बुचेगी तो यहां पर देखा जाए हमने इसको पढ़ ले अगर मैं इसके बारे बताना चाहूं फाग गान गार आ है चना सजर आ है सरसो हाथ पीले किये गए है इन सब में एक दूसरे के हो जाने के उसकता नजर आ रही है कभी को इस दिर्शे को देखकर ऐसे लगता है मानो सरसो का स्वेमर हो रहा है जैसे मा विवा मंडब में कन्या के उपर रिसने भरे आंचर की च्छ करती है उसी प्रकार प्रकरती मा की भूमे का निवा रही है उसका उनुराद भारा आचल हिल रहा है कभी को यह सुन्दर दिर्शे बहुत अच्छा लगता है उसे ऐसा लगता है कि गाउं में शेयर से ज्यादा प्यार मिलता है नोगर का दो जीवन एकदम व्यवसाइक हो है महा प्यार बहुत कम देखा जाता है इसकी विपरित गाउं में प्रेम पिरिये कि कोई कमी नहीं है कभी निशे तलाब देखता है तलाब में छोटी छोटी लहरे उठ रही है यह पोखर छोटा से तलाब इसका जर निला है उस पर भुरे रंग के घास होगी है ज़र तला पान को देखकर कभी को ऐसा लगता है कि मानों चांदी का गोल सा बड़ा खंबा है क्योंकि यहां देख जाए चांद यह परशाई यह पानी में होती है लेकि जब पानी जब हिलता है तो चांद के परशाई भी क्या हो जाती है वह खिच जाती है लगता है कि जैसे पानी मे इसे ने चान्दी का कॉल खंबा हरक दिया हो तलाप के किनारे कई पत्थर पड़े है कभी को लगता है कि पत्थर ना जाने कब से किनारे पड़े है और इस वकर का ये तलाप का पानी पी रहे है पर इसकी प्यास अभी तक नहीं बुजी जब से यह तरह बना है तब से पत्थर ही पड़े और अपना पानी पी रहे हैं तोशलिए अब जो हम यहाँ पर अपना कविता कविता खतम करते हैं और उसके बाद यहाँ पर हम उसके कोशन्ट से करेगे तो यहाँ देखा जलाश्मन से का जाता है चुप खड़ा बुगला दोबाय टांग जल में देखते ही मीन चंचल ध्यान निदरत आखता है चट दबा कर चोश में नीचे गले में डालता है एक काले मात वाली चतुच जडिया श्वेत पंको की जपाटे मार फोरन तुट पड़ती है भरे जल के हिर्दे पर एक उजली चटुन मचली चोश पीले में दबा कर दुड़ती है गगन में तो यहां देखा जाए कभी को तलाब में एक बुकला दिखा जता है वे पानी में टांग डुबाय है ध्यान मगन है ऐसा लगता है जैसे सोयोवा है है तो वह सावधान पर देखने वालियों को ऐसे लगता है कि मानो सो राए जो ही कोई चंचल मचली उसे देखा जेती है जट उसे गटक जाता है एक काले माथेवल चड़िया अपने सफेद पंक फैला कर तलाब की सत्या पर बेठी है वह भी जपट कर पाने के भीतर से अपनी पीली चोश में एक उजली सफेद मचली को दबा कर आकार्श में उड़ जाती है तो यह हमें इसमें बताया गया है तो देखा जाए हमने अपना देखा जाए इसकी कविता को ने पढ़ लिया समझ लिया आगे बढ़ते हैं आपके सरसों के लिए विपार भूमे के लिए गरामे परिवर्श के लिए तो होट असान सवाल है हम पर मोशा के लिए परिवर्श के लिए तो शिली आगे बढ़ते हैं ब बात करते प्रश्म 2 कि प्रश्म 2 मेंया मसें का जाता है तलाप के तल में भुरे घास तहरी यहां क्यों हें नजर आती है तो हैं तलाप कर नीचे हवा है तलाप पान हिलता है और गास घंकर लिए ήταν में इससे कारण तो देखा रहा तला को पान खी इस même हो जाती है तो आगे बढ़ते हैं अब बात करते हैं पा 아침 पशमती में बैसे चांद गोल खंबा से क्यों लग रहा है इस आज़ एक आढ़ा है उन्हों पानि हिलना ही का बात की घुर दो ँभता है तो हमारे समाज में भोगला किससा प्रतीक है तो शोशत का मजूर का भोकिल्षद का शोशक का तुई हमार बनता है formation की यहाँ पर समाज में सी सज्चाद लोगों का फायर उठाते हैं व व्यक्ती कोन हैं शोशकक दूश ही लिएगे दोड़ते अब बात करें तो परशनों पांच की, परशनों पांच वह से का जाता है, कविता के अदहर पर चने के सौंदरे का चित्रन कीजिए, क्योंकि यहां देखा जाए खेत में जो चने का पौधा है, वो कवि को दिख रहा है तो वो क्या कलपना कर रहे है उसको देखकर, खेत की मेड़ पर बेठे कवी कध्यान चने पर जाता है, चने का पौधा आकार में छोटा होता है, चने में गुलावे रंग के फूल आयवे है, कवि को लगता है कि यह पालिश भर का यानि छोटे सेकद का अपने सर पर गुलावे पड़ी बांदे सवजरा, सवजरा सवरा द चना है, चना जो हमारा पर गया है, दूला बनका बैठावा है, क्योंकि हाँ पर देपत्या है, जो दूला होता है, वो गुलावे रंग के पगड़ी बैंदे वे बैठाए, तो वह चलिए आगर बड़ते हैं, अब बात करते हैं परश्मत 6 की, परश्मत 6 में से का जाता है, तो बहुत जूरी स्वाल है, क्योंकि यह स्वाल देखा जाग पर एकजामे करे बर आ चुका है, तो इस स्वाल हमसे पूछे जाता है, कि सर्सों को हो गए सबस्यानी, यहनि कि हैं सर्सों को स्यानी क्यों का गया है, तो बहुत असान जवाब है, अब बहुत जूरी स्वाल ह कभी ने सरसों को सौंदरे का वर्ण करते हुए कि वे निराली है वे अब सयानी हो गई है अर्था समझार हो गई है चोतर हो गई है वे युवा हो गई है उसमें योबन फूट रहा है बहुत होता है वे कभी का संके दे रहा है कि अब विवा योग्य हो गई है अतिक इसका वि प्रश्म साथ की परश्म साथ में असे करता है वेपारे नगर के अपक्षा गरामीन अचल को प्रेम के लिए क्यूं उर्वर क्यों माना गया है कि इसमें बताया कि आको पूछा जाता है कि जो जो हमारा पर गाउं है वो शेहरों की तुलना में ज़्यादा च्छमाना जाता है क्यूं नगरों का आजकल बजारी करण हो गया है क्योंकि यहां देखें नगर में क्या है बिजनेस वेवपारी विरदी के हो गये है वहाँ प्यार को भी विपार की दिश्रे देखा जाने होती है क्योंकि शाओर में क्या है कि हमारे प्रोस में रह रहा है कि कौन आ रहा है रहा हमें यह नहीं पता जो कि जो है कि जो है हर प्रिवार को दूसरे प्रवार के क्या हो रहती है खबर रहती है कि कहां कब किसी शादी हो नहीं है कब किसका क्या होना है कौन क्या कर रहा है तो हर किसी अपने दूसरी खबर रहती है और एक दूसरी अपना सुब्सक्राइब में जाते भी है हर तरह के तेवार मना सब्सक्राइब को लेकर प्रेम को लेकर संस्कृतियों को लेकर प्यार मुबद को लेकर इज़त को लेकर हमारा देखा जाद इसमें अच्छा बताई गया है तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब बात करते हैं पर्षमर्ण आठ के पर्षमर्ण आठ में ऐसा करता है एक चांदी का बड़ा सा गोल खंबा कच्छे तर्फ अपने शवद्धों में इसपर्ष कीजिए मलग यहां पर देखा जाए जो यहां पर वाक्या आया था इसका मलग क्या बनता है तलाब में चांद बड़ी का एक बड़ासा गोल कहंबा लगता है कि असलों में तलाब का जल हावा की वज़ा से हृड्डूल रहा है उसमें लहर है उटेखी तलाब वाले तलाब में क多 लंब़ा दिखा adventures करन इसलिए कभी कूल रगता है कि चांद, चांदी का एक बड़ा सा गोल खंबाए, तो शिलिए आगे बढ़ते हैं, एक और हमाद जो सवाल बनता है, परशन में आप नो, नो में आप से खाया जाता है, बोगला समाज के किन लोगा परतिक है, क्यों आपको बताना है, यह बोगला है, बोगला है, आपर समाज म में एक काहवाद भी परसिद है, बोगला भगत, कविता में भी ऐसा ही इड़ोंगी, बोगला दियान लगाए बैठा है, पर जैसे कि मचली दिखा जाती है, ऑफ़र्ट से उसको निकल जाता है, यह हमार बनता है, बोगला समाज में यह तर धूर्त चलाक लोगों का आपरत अब बत करतेim present — 10, 10 में ऐसे कायाता है, तलाब के पत्थरों देखकर कभी ने क्या कर्पना किए, कि यहां देखका जाए, तलाब है, तलाब में हम पर कल्ज़ेका कुछ पत्थर है, जो कुछ पत्थर टुकड़े है, वो पानी के अंदर है, कुछ पानी के बाहर है, कुछ आधे पानी में कुछ आधे भार है तो उनको देखके कभी ने क्या कर्पना किये तलाब किनारे पत्थर देखकर कभी का कर्पना करता है कि ये पत्थर ना जाने कब से इस तलाब का पानी पी रहे हैं पर अब तक इनकी प्यास नहीं बुझी तलाब किनारे पड़े पत्थर के सम्मज में कर्पना कर दोनों के सह चाले कर्पना कर रहा है बलось से देखा जाए तभी कहना चाहता है कि तला में पढ़ि पतर लग रहा है जासे कि पानी पिए रहे हैं जसे तला में तो Top Tag पी रहे हैं लेकि इनकी प्यास EOS प्यास है कि अवता कि इनकी प्यास भुजी ही नहीं